आज मैं आपको एक मज़दूर की कहानी सुनाने वाली हूँ। प्लीज़ आप इस कहानी को पूरा सुनिएगा और प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you. एक अध्यापक एक संपन्न परिवार के शिष्य के साथ कहीं जा रहे थे तो उस शिष्य को कुछ मजाक सूझा, क्योंकि उसकी रास्ते में किसी गरीब मजदूर के जूते दिखाई दिए। उसने अध्यापक से कहा, गुरुजी, अगर हम इन जूतों को छुपा दें तो कितना मज़ा आएगा। देखते हैं कि मजदूर पर इसका क्या असर पड़ता है। अब उसको तो मजाक सूझ रहा था, लेकिन गुरुजी ने कहा कि कभी नहीं, गरीब इंसान के साथ इस तरह का भद्दा मजाक करना कभी भी ठीक नहीं होता। गुरुजी ने कहा, क्यों ना हम इन जूतों में कुछ सिक्के डाल दें, उसे देखें कि इसका इस गरीब मजदूर पर क्या असर पड़ता है। उन्होंने ऐसा ही किया। जैसे ही मजदूर अपना काम करके लौटा और उसने एक पाँव अपने जूते में डाला तो उसको कुछ कठोर सा महसूस हुआ। उसने अंदर हाथ डाला तो उसको कुछ सिक्के दिखाई दिए। वह थोड़ा आश्चर्य में पड़ गया कि आसपास किसी को देखा तो कोई भी दिखाई नहीं दिया। वापस उसने दूसरा पैर अपने दूसरे जूते में डाला और वापस उसको कुछ सिक्के दिखाई दिए। अब दोनों जूतों के सिक्कों को उसने अपने हाथों में रखा और प्रभु की तरफ इशारा किया, हे प्रभु, पता नहीं किस भले मानुष ने यह सिक्के मेरे जूते में छुपाए हैं, लेकिन जिसने भी छुपाए हैं उसको मेरी दुआ है ताकि इन पैसों से अपने बच्चे और पत्नी के लिए कुछ खाना और दवाइयाँ ला सकूं। और इतना बोलकर वह वह चला गया। इस बात को शिष्य और अध्यापक दोनों सुन रहे थे। अब अध्यापक ने शिष्य से पूछा कि अब तुम मुझे बताओ कि तुम्हें कैसा महसूस हुआ कि तुम्हारा तो उसने कहा कि गुरुजी, मैं आपसे क्षमा चाहता हूँ। अब मुझे समझ आ गया कि सच्ची खुशी किस चीज़ में है। जब हम किसी का मजाक उड़ाते हैं तो हमें कुछ पल का आनंद मिलता है। Thank you for watching this video. Please like and subscribe my channel.